दोस्तों, क्या आप भी एक ही क्वेश्चन के आंसर को बार बार पढ़कर थक जाते हैं, लेकिन आपको पढ़ा हुआ जल्दी याद नहीं होता, या फिर आप याद करने के बाद बहुत जल्दी भूल जाते हैं? तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है और मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप इन टिप्स को पूरी श्रद्धा से फॉलो करते हैं तो आपको इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। चलिए अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि इसके बाद आपको सब याद रहने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। Tips number one, make your interest. आपने अक्सर देखा होगा कि जिस चीज़ में आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है वो आपको अच्छे से याद रहता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे किसी को क्रिकेट का शौक होता है तो आप उससे क्रिकेट मैच का एक एक ब्यौरा पूछ सकते हैं। इससे हमें पता चलता है कि आपको जो भी याद करना है उसमें अपना इंटरेस्ट डेवलप करना चाहिए। चलिए जानते हैं अब इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें। हमारे किसी भी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट तब आता है जब हमें वो सब्जेक्ट समझ में आता है और इसे ही हमारा सब्जेक्ट में ज्ञान बढ़ता है और कुछ भी पढ़ा हुआ लंबे समय तक याद रहता है। तो इसका निष्कर्ष यही निकलता है कि पहले आप किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने में बोरियत महसूस करेंगे, लेकिन कुछ समय बाद जब आप उस सब्जेक्ट को जान पाएंगे फिर वह सब्जेक्ट आपको याद होने में देर नहीं लगेगी। Tips number second, highlight text, मतलब शब्दों को ऐसा बना देना जो आपकी आंखों को आकर्षक दिखे। आप चाहे तो पेंसिल से अंडरलाइन कर सकते हैं। बहुत से साइंटिफिक अनुसंधानों में यह पाया गया है कि हमारा ब्रेन ऐसे ही हाईलाइट शब्दों को ज़्यादा दिन तक याद रखता है। इसका एक सिंपल सा एग्जाम्पल है ये फूल की छोटी सी वीडियो जो कि ब्लैक एंड व्हाइट है और एक फोटो है जो कलरफुल है। तो आपका ध्यान किस तरफ जाएगा? ऑब्वियसली बात है इस कलरफुल फोटो की तरफ। हमारे ब्रेन को सेम चीज़ बोरिंग लगती है, इसलिए हमारा पढ़ने में मन नहीं लगता है। इसलिए जब तक आप किसी टेक्स्ट को हाईलाइट करते हैं तो वो आपके ब्रेन को अच्छा लगता है और वो टेक्स्ट आपको लंबे समय तक याद रहता है। Tips number third, read then write. पढ़ा हुआ याद रखने का अच्छा तरीका है कि जब भी आप कुछ पढ़े तो उसे याद करके लिखने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं कि आप जिस बुक में से पढ़ रहे हैं वो वैसे ही लिखा हो, बल्कि आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं। पर जो चीज़ के बारे में आप लिख रहे हैं वो सही होनी चाहिए और एग्जाम में एग्जामिनर भी उन्हीं को अच्छे मार्क्स दे जो अपने किसी भी सवाल के जवाब को अपनी तरीके से सॉल्व करते हैं। बुक में से वैसे के वैसे रटे हुए जवाब उन्हें भी पसंद नहीं आते हैं। Tips number four, make your own notes. कई बार समय कम होने पर स्टूडेंट अपने क्लास फ्रेंड के नोट्स कॉपी कर लेते हैं, पर यह बिल्कुल गलत तरीका है। दूसरों के नोट्स पढ़ने में वक्त लगता है और समझ भी कम आता है, इसलिए अपने नोट्स खुद बनाना चाहिए। नोट्स बनाने की प्रोसेस से आपको याद रखने में आसानी होगी। Tips number five, do yoga and meditation. योग हर उम्र के व्यक्ति के लिए फायदेमंद होता है। हेल्दी और पीसफुल लाइफ के लिए स्टूडेंट को नियमित रूप से योगा करना चाहिए। योग पढ़ाई के प्रेशर को कम करता है, कंसंट्रेशन को भी बढ़ाता है। अब इसके लिए हमें कौन सा योगा करना चाहिए, आइए जानते हैं, जिसे कहते हैं प्राणायाम। रोजाना प्राणायाम करने से दिमाग स्ट्रेस फ्री रहता है। इससे आप अपनी पढ़ाई पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे। प्राणायाम से हमारा मानसिक विकास भी होता है। इजी पोज, इसे योग विज्ञान के सबसे सरल आसनों में एक ये है। हमारे कंसंट्रेशन लेवल को बढ़ाता है और दिमाग को शांत रखता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।